मेरा वार्ड मेरी समस्या में आज बात करेंगे कोटा दक्षिण नगर निगम के वार्ड संख्या छिहत्तर के विकास पार्क की। कहने को इस पार्क का नाम विकास पार्क है, लेकिन यह विकास को तरस रहा है। पार्क में लगी हुई हाई मास्ट सहित अन्य लाइट बंद है, जिसकी वजह से पार्क में अंधेरा रहता है। शाम के समय लोग पार्क में घूम नहीं सकते। इसी के साथ ही पार्क में हो रही बड़ी बड़ी झाड़ियां और घास में जहरीले जीव जंतु का खतरा बना रहता है। इस पार्क में शाम को व्यायामशाला से जुड़े सौ से अधिक बच्चे प्रैक्टिस के लिए भी आते हैं, जो इन समस्याओं को लेकर के परेशान हैं। वहीं घास में प्रैक्टिस करते समय कई बार जोक उनके पैर में चिपक जाती है, तो कई बार सांप भी इन झाड़ियों में देखे गए हैं। अंधेरे में असामाजिक तत्वों का जमावड़ा भी इस पार्क में बना रहता है, जो भी परेशान का सबक है। इस संबंध में स्थानीय पार्षद कुलदीप गौतम का कहना है कि जनता की समस्या को देखते हुए निगम के अधिकारियों को अवगत करवाया है और जल्द पार्क में खराब पड़ी लाइटों को मरम्मत करने के साथ ही घास की कटिंग भी करवाई जाएगी।
क्या है यहाँ पे हम?
यहाँ पर अभी जैसे बड़ी बड़ी घास हो रही है और लाइटें पंद्रह बीस दिन से जा रही है तो हम प्रशासन में आगे बात बढ़ाते हैं तो उस चीज़ की सुनवाई भी नहीं हो रही काफ़ी दिन से। आज सुबह भी मैंने फ़ोन किया, छुट संडे का बहाना देके बात को टाल दिया गया।
अ, किस तरह की दिक्कतें आती है अ, यहाँ पे प्रैक्टिस करने में?
प्रैक्टिस करने में अभी यहाँ पे घास गीला हो जाता है, बच्चे शस्त्र कम अवेलेबल है, इसलिए प्रशासन से मांग करना चाह रहे हैं ताकि प्रशासन से कुछ हेल्प मिले और बच्चे खेल सके ठीक प्रकार से।
नाम बता दें आपका।
नाम मेरा हितिशा सिंघाड़िया है।
नाइट होने पे तो हमें ये जोक वगैरह इसके अंदर इश्यूज आते हैं और उठाई गिरे वगैरह भी घूमते रहते हैं यहाँ पर, इससे गांजे भंगोड़े होते हैं उस टाइप से।
हम्म
और बहुत सारे और ये मंदिर के पीछे स्पेस है, बैक स्पेस, जहाँ पर कोई लड़का लड़की को भी लेके आते रहते हैं,
नशा वगैरह भी काफ़ी करते हैं आप।
हम्म हम्म, हम्म।
तो वो तो अभी हमने बंद करवा दिया। बट सबसे ज़्यादा इशू इसका ही लड़की इसका ही था, इसमें घास में कीड़े वगैरह निकलते रहते हैं, एक बार सांप भी निकल चुका, इसलिए इशू आता रहता है बार बार।
फिर प्रैक्टिस कैसे करनी पड़ती है रात को? आप शाम को प्रैक्टिस?
हम रात को ये छोटी इसमें छोटी से बल्ब वगैरह लगा रहा है, लाइट वगैरह उसमें भी लगी हुई है, तो हम यहाँ पर कर लेते हैं, यहाँ हल्का सा यहाँ करते हैं जो छोटी छोटी घास है, और उस साइड भी जाना पड़ता है हमें।
यहाँ कर ले।
पार्षद साहब से बात हुई थी तो क्या कहा उन्होंने?
बात हुई थी, उन्होंने कहा कि करते हैं अभी, लेबर नहीं है, संडे को कह के टाल देते हैं हमेशा, बार बार कह के परेशान हो गए।
ठीक, नाम बता दें आपका।
करण सिंगाड़िया।